Hello everyone, welcome back to my channel. And इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं sixth part of marketing management series. ठीक है, तो ये आप लोग अपने लिए कर रहे हो, ये आपके UGC NET का एग्जाम आपका क्रैक होगा। पहले हम marketing करेंगे, फिर हम धीरे-धीरे करके और सब्जेक्ट्स को भी कवर करेंगे। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ, जो पास question number one, Coca Cola company markets a wide range of different beverages products including bottled water, cold drink, juices and sports drink. ठीक है, each product appeal to different segment. This is an example of which type of market offering. भाई किसी के लिए वो कोका कोला पानी की बोतल बना रही है, किसी के लिए soft-drinks बना रही है, किसी के लिए जूस बना रही है, किसी के लिए sports drink बना रही है। तो इसमें वो हर इंडिविजुअल के लिए अलग-अलग प्रोडक्ट बना रही है। तो यहाँ पर क्या कर रही है वो, हर के लिए सेम बना रही होती तो क्या होता वो भैया, वो होता कि सबके लिए सेम है, undifferentiated मार्केट। भाई सब, सब, सब मेरी ऑडियंस है, किसी के लिए कोई मॉडिफिकेशन नहीं। आप पानी मांगने आओगे तब भी पेप्सी पिलाऊँगी, आप कुछ भी लेने आओगे तब भी पेप्सी पिलाऊँगी, कोक यहाँ पे है तो कोक पिलाऊँगी, ठीक है, ठीक है, आपको जूस पीना तब भी कोक, सॉफ्ट sports drink पीनी है तब भी कोक। तो ये नहीं, undifferentiated नहीं, सबके लिए एक नहीं, सब के लिए एक प्रोडक्ट। ठीक है, यहां पर है सब डिफरेंशिएटेड में क्या, सबके लिए अलग प्रोडक्ट, सबके लिए अलग अलग प्रोडक्ट। ठीक है, तीसरा क्या है हमारा, तीसरा हमारे पास है target marketing. Target marketing तो भैया वो होता है कि मैंने डिसाइड कर लिया कि जो मैंने प्रोडक्ट बनाया है मैं इस पर्टिकुलर सेगमेंट को टेक केयर करूंगा। Let's suppose मैं, अ, ब्रांडेड क्लोथ्स बना रहा हूं, ठीक है, फॉर गाइज, ठीक है, लड़कों के लिए मैंने कपड़े बनाए, तो मेरे target market कौन हुई, किस एज ग्रुप के लड़के, पच्चीस से let's suppose, अ, पैंतीस के बीच के जो एज ग्रुप है, या फिर मैं बीस ले लेता हूँ, बीस से पैंतीस ग्रुप के एज ग्रुप के लोगों को मैं टारगेट कर रहा हूँ, उनके लिए मैं कपड़े बना रहा हूँ, किसके हो, मेल्स को। तो ये मेरी क्या हो गई, target marketing. इनको मैं टारगेट करूंगा, इनको ढूंढ के मैं बताऊंगा भाई मेरी शॉप है वहां पे आना। अगला है intensified marketing. Intensified मतलब भाई चारों डायरेक्शन से, इंटेंसिफाइड बहुत तरीकों से, हर जगह जहां पे भी आपका मन कर रहा है आप ऐड दे रहे हो, TV, radio, newspaper, WhatsApp, Facebook, Instagram, Snapchat, जहां पर भी आपको ऐड देनी है दो। इंटेंसिफाइड मार्केट मतलब ऑल डायरेक्शंस, टोटल marketing भी कह सकते हो इसको, using all the channels of marketing. चलो फटाफट से सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। Temporarily reducing prices to increase short term sales is an example of which of the following. कि भैया थोड़े टाइम के लिए हमने क्या करा, अपना प्राइस को कम करा, ताकि भैया जो ग्राहक नहीं आ रहा हमारे पास, जो कस्टमर नहीं आ रहा हमारे पास, वो आना स्टार्ट हो, वो आए हमारे पास, वो हमसे मिले। ठीक है, तो इस टाइप के को क्या बोलेंगे, इस शॉर्ट टर्म में लिए दस पांच दिन के लिए, दस दिन के लिए, बीस दिन के लिए मैंने क्या करा, अपना प्राइस कम कर लिया। ठीक है, तो इसको क्या बोलेंगे इनमें से, segment pricing, segment pricing, नहीं भाई, सेगमेंट pricing क्या होता है? एक पर्टिकुलर सेगमेंट के लिए, एक पर्टिकुलर सेगमेंट को हमने अलग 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 सेगमेंट्स के लिए अलग अलग प्राइस किया, ठीक है। कोई एक अलग सेगमेंट के लिए अलग प्राइस कर दिया, कोई एक अलग सेगमेंट, जैसे let's suppose पानी की बोतल हम ले लेते हैं या मोबाइल फोन ले लो आप, ठीक है। मोबाइल फोन में क्या है, एक हमने सेगमेंट बना दी कि भाई प्रीमियम प्रोडक्ट, जैसे M I, X I A O M I, Xiaomi एक ब्रांड है और उसी का एक ब्रांड है रेडमी। कईयों को लगता है ये एक ही ब्रांड है, नहीं भाई, शाओमी बनाता है प्रीमियम फोन्स, प्रीमियम, और ये बनाता है बजट फोन्स। भले ही वो दोनों सेम कंपनी है, बट क्या है, अलग अलग सेगमेंट को, प्रीमियम वालों को अच्छा पैसा लूंगी, रेडमी वालों का सस्ते में दूंगी, तो सस्ते में मतलब बजट फोन, ठीक है। तो सेगमेंट pricing वो हो गया, अलग अलग सेगमेंट से अलग अलग प्राइसेस चार्ज करना। उसके बाद है Promotional pricing. Promotional pricing क्या होता है भाई, हम छोटे पीरियड के लिए यहाँ पर अपना प्रोडक्ट, सेल्स नहीं आ रही है, कोई हमारा प्रोडक्ट नहीं खरीद रहा है, सेल्स को इंक्रीज करने के लिए जब हम अपने प्राइजेस को शॉर्ट पीरियड के लिए प्राइस को हम रिड्यूस कर रहे हैं फॉर शॉर्ट पीरियड के लिए, जब हम प्राइस कम कर रहे हैं तो वो होता है Promotional pricing. तो इसका ऑप्शन नंबर सेकंड है। Dynamic pricing, भाई आपने किसी ने फ्लाइट की टिकट बुक करी होगी, रेलवे स्टेशन पे, रेलवे स्टेशन नहीं, ट्रेन की टिकट बुक करी होगी, प्लेन की टिकट बुक करी होगी, तो भाई Dynamic pricing स्टार्टिंग में रखेंगे उसका प्राइस तीन महीने चार महीने एडवांस में करोगे तो प्राइस रखेंगे कम, टाइम क्या होगा हमारा, टाइम फ्रेम ज्यादा है, पहले करोगे तो कम प्राइस में मिलेगी। ऑन the spot मुझे अभी जाना है, आज ही जाना है, टाइम अगर हमारे को इमीडिएट, ठीक है, इमीडिएट, तो हमारा क्या हो जाएगा, प्राइस हो जाएगा मैक्सिमम। भाई आपने फ्लाइट की टिकट आज ही जाना है आपको, आज ही आपने बुक करी तो प्राइस हो जाएगा पीक पे, ठीक है। अब आ जाएगा लास्ट वाला हमारा है Geographical pricing, ठीक है। आपने खरीदा होगा ब्रेड वगैरह या फिर दिल्ली एनसीआर में या फिर जहां पे आप रहते हो, तो आप नोटिस करना भाई पहाड़ों में ना चीजें जो पेप्सी आपको चालीस रुपए के नीचे मिल जाती है, पेप्सी, ठीक है, फोर्टी रुपीज जो आपको नीचे मिल जाएगी प्लेन्स पे, दिल्ली में, चंडीगढ़ में, वही आपको ना आप शिमला साइड जाओ या मनाली साइड जाओ या फिर नैनीताल जाओ या फिर घूमने कहीं जाओ, कहीं पे भी जाओ पहाड़ों वहाड़ों में, तो वही सिक्सटी की मिलने लग जाएगी, फिफ्टी की मिलेगी, पचास साठ रुपए की एक्स्ट्रा, दस बीस रुपए एक्स्ट्रा बढ़ा के। अलग अलग लोकेशंस की अलग अलग pricing, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी मे भी अलग हो, ठीक है, और भी सारे फैक्टर्स होते हैं, तो इसकी वजह से Geographical pricing, तो इसका ये अलग है। अब अगला है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री जो है आपके सामने, मैच the following. तो भाई अब एक एक करके टर्म्स पढ़ेंगे, टर्म्स बाद में पढ़ेंगे, पहले हम ना इनकी Statement पढ़ते हैं फिर मैच करते हैं, ठीक है। The marketeer's vision of what the brand must be and do for customer. Marketeer जो बेचने वाला है आपको, जो कोई प्रोडक्ट बेच रहा है आपको, उसका क्या विजन है, वो क्या चाहता है, वो क्या दिखाना चाहता है अपने ब्रांड को, वो क्या चाहता है कि कस्टमर के लिए मैं करूं, उसकी क्या प्रॉब्लम को मैं दूर करूं, ठीक है, मेरा क्या प्रॉमिस है, ब्रांड का क्या प्रॉमिस है कि मैं कस्टमर के लिए क्या सॉल्व करूं, कौन सी प्रॉब्लम सॉल्व करूं। तो फर्स्ट वाले का हो गया डी, ठीक है। अगला पढ़ते हैं, all products original as well as line and category extension sold under a particular brand name. All products, जितने भी सारे मेरे प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, उनको एक पर्टिकुलर कैटेगरी के एक्सटेंशन में एक ही ब्रांड नेम के अंदर यूज करना है, एक ही ब्रांड नेम के अंदर हम उसको बेचेंगे, एक ही ब्रांड नेम के अंदर हम उसको सेल आउट करेंगे। तो ये हो जाएगा हमारा Brand Line, ठीक है, एक ही ब्रांड के नीचे हम सेल करेंगे, Brand Line, ठीक है। अब देखो अगला क्या है, those trademark devices, trademarkable devices that serve to identify and differentiate a brand. McDonald's का M, yellow colour का, येलो कलर का M जब हम देखते हैं रेड कलर की शेड में M देखते हैं हम दूर से और रेड कलर की उसकी बाउंड्री हो रखी होती है, तो हम समझ जाते हैं भैया क्या आने वाला है, मैकडोनल्ड्स आने वाला है या मैकडोनल्ड्स है यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, रुकेंगे वहां पे, बर्गर खाएंगे। तो वो क्या है हमारा Brand Element है सर, वो हमारा Brand Element, यानी कि उसका logo is a Brand Element. और क्या हो सकता है Brand Element? I am loving it लिखा होता है ना मैकडोनल्ड्स के नीचे, I am loving, L O V I N G, it, मेरे को बहुत मजा आ रहा है खाने में। तो ये हो गया आपका Brand Element. तो ये भी हो गया आपका Statement जो है, ये टैगलाइन Brand Element, ठीक है। कोई भी ऐसी चीज जो ब्रांड को आइडेंटिफाई करने में आपकी मदद करती है, पता लगा देती है कि पापा वो देखो, मम्मी वो देखो, मैकडोनल्ड्स है, वहां रुकना है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, लास्ट वाला है Brand Personality रह गया obviously, the specific mix of human traits, कि भाई इंसानों के जो स्पेसिफिक क्वालिटीज होती हैं जिससे आप आइडेंटिफाई करते हो कि ये तो भाई बहुत बातूनी है, इसको गुस्सा बड़ी जल्दी आ जाता है, इसको आ, बड़ी जल्दी प्यार में पड़ जाता है, पागल है ये, ठीक है। क्या है ये? ये हो गया आपका स्पेसिफिक ह्यूमन ट्रेट्स, ठीक है, जो उसकी क्वालिटीज हैं जिससे आप आइडेंटिफाई करते हो। तो भाई ब्रांड की पर्सनैलिटी क्या है, उसके क्या क्वालिटीज हैं जो आपको पता चलता है कि एट्रीब्यूट्स क्या हैं ऑफ अ पर्टिकुलर ब्रांड, कि भाई ये ब्रांड है इतना अच्छा है, ये तो बहुत बढ़िया प्रोडक्ट बनाता है, इसके वियर एंड टीयर नहीं होता, ये लंबा चलता है प्रोडक्ट, ठीक है। चलो भाई आगे चलते हैं फटाफट से, आपने मैच कर दिया, नीचे कोड्स दे रखे हैं, आप मैच कर लेना अपने हिसाब से। अब आगे चलते हैं question number four, last and final question. In developing advertising programs, marketing managers must always start by identifying the target market and buyer's motive.
देखो यहाँ पे कह रहा है कि advertising programme बना, मेरे को कैसे एडवर्टाइज करना है, मेरे को अपने कंपनी के बारे में कस्टमर को क्या बताना है, कैसे बताना है और क्या समझाना है, वो शुरू करने से पहले हमको ये पता होना चाहिए कि जो हम एड बना रहे हैं उसमें Target Market कौन है और बायर का मोटिव क्या है, वो हमारा प्रोडक्ट क्यों लेना चाह रहा है। ठीक है, यहाँ पर हमारा जो मकसद है वो ये पता लगाना है कि भाई हम बना किसके लिए हैं एड और उसका इंटेंशन क्या है, वो क्या सोच के हमारे पास आएगा, तभी तो हम उसके हिसाब से एड बनाएँगे ताकि वो हमारे पास आए। ठीक है, तो भाई ये स्टेटमेंट तो होगी बिल्कुल करेक्ट। ठीक है, डेवलपिंग advertising programme, programme हम उस हिसाब से बनाएँगे जो आप देखना चाहते हो, हम आपको वो दिखाएँगे जो आप देखना चाहते हो, वो सुनाएँगे जो आप सुनना चाहते हो, वो थोड़ा ना बताएँगे जो आप नहीं सुनना चाहते, वो थोड़ा ना दिखाएँगे जो आप नहीं देखना चाहते। तो भाई पहली स्टेटमेंट हो गई करेक्ट। अगला क्या है, कस्टमर में run multiple ad campaign at the same time, each emphasizing different aspects of its brand and services. भाई कंपनी का पैसा है, वो चाहे तो मल्टीपल एड्स, कोई टीवी पे ऐड दे दी, कोई रेडियो पे दे दी, कोई न्यूज़पेपर में दे दी, कोई इंस्टाग्राम पे दे दी, और अलग-अलग जगहों पे वो अलग-अलग जगहों पे सेम टाइम पर अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग अपनी क्वालिटीज पे एम्फेसाइज कर सकते हैं, डिफरेंट एस्पेक्ट्स कि भाई हम लोग जूते बनाते हैं तो हम लोग let's suppose हमारी क्वालिटी बहुत अच्छी है, ठीक है, प्योर लेदर यूज करते हैं हम, हमारे जो लेसेस हैं वो स्विट्जरलैंड से मंगवाए हैं हमने, ठीक है, और अगली एड में बता देंगे कि भाई आपको पता ही नहीं चलेगा आपने जूते पहने हुए हैं, ठीक है, उसके बाद पता चलेगा, अ, कि भाई इतने, अ, बजट फ्रेंडली हैं कि आपको मजा आएगा लेने में, ठीक है, ऐसे ऐसे आपने अलग-अलग एड में अलग-अलग पॉइंट देते, तो भाई उसका पैसा उस वो जाने, ठीक है, तो ये दोनों स्टेटमेंट हो गई भाई करेक्ट कि भाई उसका पैसा वो जैसे मर्जी उड़ाना चाहे उड़ाए, पर आपको कम्युनिकेट करे। So thank you so much to watch the video till the very end and I hope अगर आप इस स्पीड पे चलते रहे तो नेट क्या है, आप जेआरएफ मार दोगे यार पहली बारी में ही, ठीक है। चलो मिलते हैं अगली बार।